क्या आपको पता है फिर से grahan लगने वाला है और ये जो grahan है ये 8 november को लगेगा। अभी अभी 25 अक्टूबर को एक grahan गया है, यानी कि 15 दिन के अंदर 2022 साल में दो दो grahan लगे। ये किसी महाभारत युद्ध से कम नहीं है, क्योंकि grahan लगना कहीं ना कहीं एक प्रेग्नेंट लेडी के मन में एक थोड़ा सा डर समा जाता है। तो अगर आपको grahan के नाम से डर लगता है, सो गाइस इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगी कि कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी है grahan के दौरान। साथ में आपको ये चीज़ बताई जाएगी कि इस grahan का एग्जैक्ट टाइमिंग क्या होगा, कौन से दिन हो रहा है, कितने देर के लिए हो रहा है, क्या सूतक मान्य होगा हमारे भारत में और भारत के कौन-कौन से राज्यों में ये डायरेक्टली दिखाई देने वाला है। तो इसके बुरे प्रभाव से बचने के लिए एक प्रेग्नेंट लेडी को कुछ कदम उठाने होते हैं, जो मैं यहाँ पे पूरी तरीके से एक्सप्लेन करूँगी। मेरी प्रेगनेंसी में भी जो था वो grahan आ गया था, जिस कारण से मैंने क्या-क्या किया, जिस कारण सब कुछ मेरी प्रेगनेंसी में ठीक रहा, उन सारे पॉइंट्स को हाईलाइट करूंगी और मैं आप लोगों को कहीं ना कहीं कुछ ऐसे सजेशंस, ऐसी बातें बताऊंगी जिससे grahan में बच्चे के ऊपर बुरा प्रभाव होने से आप खुद को और अपने बच्चे को बचा सकती हैं। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Welcome, मेरा नाम है श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार आए हैं इस चैनल पे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ हम बात करते हैं कि 8 नवंबर को जो Chandragrahan लगने वाला है उसकी टाइमिंग होगी दोपहर एक बज के बत्तीस मिनट से लगेगा, जो शाम को सात बज के सत्ताईस मिनट तक रहने वाला है, यानी कि पूरे छः घंटे का grahan है। इतना लंबा टाइम grahan का है तो इस दौरान एक प्रेग्नेंट लेडी क्या-क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती है। तो पहले हम बात करते हैं नहीं करने की। तो आपको पूजा पाठ नहीं करना है, आपको बाहर घूमने नहीं जाना है, आपको एक कमरे के अंदर रहना है इस छः घंटे और साथ में विंडो, खिड़की, इन सारी चीज़ों को कवर करके रखिए, जिससे आपके ऊपर कोई भी हार्मफुल Chandragrahan का जो रेज होता है वो नहीं पड़े। वैसे तो अशुभ ही माना जाता है किसी भी grahan को, चाहे वो Chandragrahan हो या सूर्य grahan हो, लेकिन आपको क्या करना है, आपको सावधानी बरतनी है। अब ये हम गाइस बात करते हैं आपके खाने पीने की, तो आप सारी चीज़ें खा पी सकती हैं जो आपका मन करता है। साथ में अगर बात किया जाए दवाइयाँ खा सकती हैं और दूध, पानी, फ्रूट सब कुछ खा सकती हैं। बस आपको किसी फ्रूट को खुद नहीं काटना है, आपके हस्बैंड काट सकते हैं या घर में और भी फैमिली मेम्बर है, या अगर कोई है ही नहीं तो आप डायरेक्टली खा लो, एप्पल है डायरेक्टली खा लो, लेकिन चाकू का इस्तेमाल बिल्कुल वर्जित माना जाता है। क्यों? कोई भी नुकीली चीज़ है जिससे आपके हाथों में चोट लगने की चांसेस जो होती है। अब यहाँ बात करते हैं grahan स्टार्ट होने से पहले आप नहा धोआ के एक कमरे में बैठ जाइए, अपनी लंबाई का धागा रख लीजिए। धागा आपका सफ़ेद कलर, पीला कलर या लाल कलर का हो सकता है। धागे को रख के भगवान का नाम लीजिए। जब grahan समाप्त हो जाता है, नहा धोआ कर उस धागे को गमले की मिट्टी में दबाइए या पानी के बहाव में डालिए। अब ये grahan जो है ये बहुत सारे अन्य देशों में भी दिखाई देगा, ये भारत में भी दिखाई दे रहा है। इसलिए अब आपको अच्छी खासी सावधानी बरतने की ज़रूरत है। जो चीज़ें मैंने बताई सेम उसी चीज़ को आप फॉलो कीजिए। ये कुल है, ये कोलकाता, सिलीगुड़ी, पटना और भी कई जगह भारत के राज्यों में दिखाई पड़ने वाला है। Thanks for watching guys, मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.